नमक के तेरा बहतरीन फायदे एक चीटी के काट लेने पर तुरंत नमक के पानी के घोल से काटे हुए सान पर धोने से अराम मिलता है दो, एक दो भूंद सरसो के तेल में एक चुटकी पिसा नमक मिलाकर दात साफ करे इससे दातों की जड़े तो मजबूत होती ही है साथ ही दातों में किसी परकार का रोग नहीं होता तीन, ज्यादा लिखने पर उंगलियों वह हतेली में दर्ध हो तो गुनगुने पानी में चुटकी नमक डाल कर सेख करें अराम मिलेगा चार, टूथ ब्रश को किटानू मुक्त वह साफ करने के लिए नमक ये डेटॉल मिले कुनकुने पानी में कुछ दे डुबो कर रखें पाँच, हरी पत्तेदार सबजियों को नमक मिले पानी से धोने से उनमें छिपे कीडे मर जाते हैं छे, यदी नमक में कुछ दाने मटर के डाल दिये जाएं तो नमक पानी नहीं छोड़ता है साथ, यदी नमक दानी को गरम चूले की सिताय पर रखा जाएं तो नमक में ना तो नमी पैदा होगी और ना ही नमक जुडेगा आठ, नमक में कुछ दाने कच्चे चावल के डाल दिये जाएं तो नमक के डले नहीं बनेंगे नमक दानी में छोटा लकडी के कोईले का बिना जला टुकडा डाल दिया जाएं तो वह सारी नमी चूस लेगा और नमक खुसक रहेगा दस, घर में सफेदी करवाते समय चूने के घोल में थोड़ा सा नमक मिला देने से अधिक दिनों तक टिका रहता है ग्यारा, कपडों में नील देने से पूर एक चुटकी नमक डाल दें, कपडों में नील के धब्बे नहीं पड़ेंगे बारा, गुल्दस्ते में नमक मिला पानी डालने से फूल ताजे बने रहते हैं तेरा, किसी कागज के पैकेट में कृत्रिम फूलो को रख कर उसमें एक मुठी नमक मिला कर अच्छी तरह हिलाने से फूलो की धूल गर्द साफ हो जाती हैं और वे नए फूलो की तरह दिखने लगते हैं आशा करती हूँ दोस्तों आपको आज की जानकारी अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छे लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही यूजफुल टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को आउन करना ना भूले जिससे जब भी मैं कोई वीडियो डालूं आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले तो मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद